हेलो फैंस, जो आपने लिखा हुआ देखा है, बिल्कुल सही देखा है, तो चलिए चलते हैं इस कहानी की ओर कहते हैं कि अगर आप अपनी पहली कोशिस में काम्याब नहीं होते हो, तो तब तक कोशिस करनी चाहिए, जब तक कि आप सफलत प्राप नहीं कर लेते यह बात कहने और सुनने में आसान लगती है, लेकिन जब एपलाई करने की बात आती है, तो भहुत हिम्मत की जुरत होती है, और इस हिम्मत की मिसाल हमें आईयस अधिकारी केज एगणे से लेनी चाहिए, जिन्होंने अपनी एदूत्य द्रहनता और लगन से अपनी कोशिस ज लिया, तमिलनाडू में रहने वाले गड़ेस एक बहुती करीब परिवार में जन्में, जो चार भाई बहनों में सबसे बड़े हैं, उनके पिता एक फैक्टरी में काम क्या करते थे, जहां उन्हें हर महीने 4500 रुपे मिलते थे, इस छोटी सी रकम में घर चलाना कितना मु अडमिसन ले लिया, लेकिन परिवार की स्थिति इतनी भी अच्छी नहीं थी, कि उनकी पढ़ाई का खर्चा भी अच्छे से उठा सके, इसलिए उन्हें बैंगलोरू की एक कंपनी में नौकरी करनी पड़ी, नौकरी करते हुए कुछ वक्ती भीता था, कि जैगरेस को एक बात समझा गई, कि इस नौकरी के सहारे वो ने तो अपना और नहीं अपने परिवार का भला कर पाएंगे, नौकरी करते हुए वो हमेशा अपने गाउं के लोगों की दैनी एस्थिति के बारे में सोचते, वो चाहते थे कि वो अपने गाउं की हलत भी सुधारे, और ये चैनले किये गौवर्मेंट आईस कोचिंग का एंटरेंस एक्जाम पास करके उसे जॉइन कर लिया, जहां उन्हें कोचिंग की तरप से खाना और कमरा फ्री मिला, लेकिन एक्जाम खतम होने के बाद उन्हें कमरा खाली करना पड़ा, जिसके बाद उन्हें दो वक्त का खा आईस की परिक्षा देने का फैंसला किया, और साथवी बार जब वो परिक्षा में बैठे तो रिजल्ट उनकी मेहनत का नतीजा लेकर आया, इस बार जैगड़ेस ने पूरे देश में 156 विरेंखांसिल की और आईस अपसर बनने का अपना सपना पूरा किया, जैगड़ेस हर किसी के लिए एक बहुत बड़ी मिसाल है, खासकर उन लोगों के लिए जो हालात का रोना रोकर उसे अपनी कमजोरी बना लेते हैं और पूरूंगा एक नई वीडियो के साथ, जै हिन जै बारा